C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का तेईसवां सबक, कपड़ा सजा कैसे? सफ़ा नंबर एक सौ चौवन। साजिदा की बहन ने उसको एक बहुत खूबसूरत कपड़ा दिया। दुपट्टे के ऊपर खूबसूरत कढ़ाई थी और शीशे भी टके हुए थे। रात को खाना खाने के बाद साजिदा dupatta अलग-अलग तरह से ओढ़कर खेलने लगी। खेलते खेलते वो थक गई। वो dupatta ओढ़े हुए ही सो गई। ख्वाब में भी वो दुपट्टे के बारे में सोचती रही। इतना खूबसूरत dupatta कैसे बना होगा? यहाँ एक तस्वीर दी गई है जहाँ साजिदा अपने दुपट्टे को ओढ़े हुए सो रही है। साजिदा का dupatta कैसे बना होगा? इस बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तुम भी एक dupatta या कोई थोड़ा लंबा बगैर सिला हुआ कपड़ा लो। उसे अलग-अलग तरह से पहन कर देखो, कितनी तरह से पहन पाए। क्या किसी ने उसे लुंगी बनाकर या साफा बनाकर पहना? दुपट्टे को और कैसे कैसे पहना गया? अपने घर में कोई छह लिबास देखो, तुमने उनमें क्या-क्या फ़र्क महसूस किया? जैसे बुनावट में, रंग में, डिज़ाइन में। किसी मोटे कपड़े को गौर से देखो, क्या उनमें तुम्हें सीधे और आड़े धागे जाते हुए दिखाई देते हैं? तुम किसी भी कपड़े को नज़दीक से देखोगे तो तुम्हें ऐसी ही बुनावट दिखाई देगी। सफ़ा नंबर 155। तुम भी इसी तरह कागज़ की पट्टियों को बुन सकते हो। कागज़ से bunai. नंबर एक, दो अलग-अलग रंग के कागज़ लो। नंबर दो, एक कागज़ पर खड़ी लकीरें खींचो और दूसरे पर आड़ी। नंबर तीन, दोनों कागज़ों को खींची गई लकीरों के साथ-साथ काटो। ख्याल रहे कि पट्टियाँ बिल्कुल अलग ना हो जाएं। नंबर चार, दोनों कागज़ों को एक दूसरे के किनारों के ऊपर रखो। दोनों के किनारे यानी जिन्हें तस्वीर में रंगीन दिखाया गया है, आपस में जोड़ो। नंबर पाँच, अब पट्टियों को एक दूसरे के साथ बुनकर चटाई बनाओ। नंबर छः, उसके किनारे पर एक कागज़ का हाशिया या टेप चिपका दो ताकि वो खुल ना सके। सफ़े की बाईं जानिब दो रंग के कागज़ के टुकड़ों को दिखाया गया है, जिसे बीच में से काटा गया है, लेकिन ये पट्टियाँ कागज़ से जुड़ी हुई हैं। दूसरी तस्वीर में इन पट्टियों को जोड़कर एक चटाई बनाई गई है। कपड़े पर छपाई। तुमने पौधों की परी सबक में कपड़ों पर बने फूल पत्तियों के नमूने देखे थे। कटी हुई सब्जियों की मदद से तुम भी कुछ नमूने बना सकते हो। गोभी के फूल या भिंडी को बीच से काटो। कटे हुए हिस्से पर रंग लगाकर कागज़ या कपड़े पर ठप्पे लगाकर अपनी पसंद के डिज़ाइन बनाओ। कागज़ की bunai और कपड़े पर छपाई की सरगर्मी करने से बच्चे हमारी रिवायती फ़नकारी और कारीगरी से वाकिफ़ हो सकेंगे। इससे बच्चों को अपनी तख्लीकियत दिखाने का मौका मिलेगा। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का तेईसवां सबक, कपड़ा सजा कैसे ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.